देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि construct a parallelogram, parallelogram ABCD in which AB equal to 4.3 centimetre, AD equal to 4 centimetre and BD equal to 6.8 centimetre. ठीक है, तो चलते हैं इसको कंस्ट्रक्ट करने। तो देखिए, तो पेपर ले लेता हूं, देन इसको कंस्ट्रक्ट करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, रफ स्केच तैयार करेंगे। तो देखिए रफ स्केच का parlelogram ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे हम parlelogram पहले ड्रॉ कर देता हूं। तो क्या था यह, ए बी सी डी थी, A B C D. Okay, तो ए बी कितना है, 4.3 है, तो ए बी 4.3, ए डी कितना है, A D this is A D, A D 4 है एंड बी डी दिया हुआ है, तो this is B D. Okay, कितना है, 6.8। देखिए अब आपको क्या करना है, अब सी को पहले कंस्ट्रक्ट नहीं करेंगे, सबसे अब डी को कंस्ट्रक्ट करेंगे। ठीक है, क्योंकि ये इस पॉइंट से, डी पॉइंट से दो लाइन सेगमेंट ये जुड़ा हुआ है जिसका वैल्यू दिया हुआ है, इसका तो दिया ही नहीं है, तो इसका कंस्ट्रक्ट करेंगे। ठीक है, तो चलिए, तो सबसे पहले इसका अब रफ स्केच हो गया, अब इसका ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, ए बी लाइन ड्रॉ करेंगे, कितना, 4.3, तो स्केल लेंगे, देन 4.3 ड्रॉ करेंगे। तो देखिए 4.3, 4.4 हो गया और 3 3 हो गया, तो 4.3 अपना ड्रॉ हो गया। ठीक है, तो यह क्या हो गया, यह अपना हो गया ए, यह अपना बी, यह कितना 4.3। ठीक है, तो अब देखिए अब क्या करेंगे, अब हम डी पॉइंट को, पॉइंट डी को कंस्ट्रक्ट करें। कैसे, हम ए को सेंटर लेके 4 सेंटीमीटर का रेडियस लेके एक आर कट करेंगे। ठीक है, और बी को सेंटर लेके 6.8 सेंटीमीटर रेडियस लेके एक आर कट करेंगे, और जहां पे दोनों आर्क जो है इंटरसेक्ट करेगा वह अपना डी पॉइंट होगा। तो चलते हैं वही काम करने। तो देखिए ए को सेंटर लेके 4 सेंटीमीटर का रेडियस लेते हैं, 4 सेंटीमीटर का, देखिए 4 सेंटीमीटर है ना, तो अब ए को सेंटर ले लिया और 4 सेंटीमीटर का रेडियस ले लिया, इसको देखिए, ओके डन। अब क्या करते हैं, बी को सेंटर लेके 6.8 मीटर का 6.8 सेंटीमीटर रेडियस लेंगे। देखिए रेडियस मतलब क्या होता है, इसके बीच का डिस्टेंस, देखिए इसके बीच का डिस्टेंस को हम रेडियस कहते हैं, इसके बीच का डिस्टेंस को रेडियस कहते हैं। ठीक है, वही बात है। तो देखिए कितना 6.8, तो इसको 6.8 क्या करते हैं, यहां पे देखिए आपको दिखा रहा हूं थोड़ा सा, 6.8, ठीक है, देखिए 6.8 है ना, 6.8, अब ठीक है 6.8 है। तो अब क्या करेंगे, बी को सेंटर लेके 6.8 सेंटीमीटर रेडियस लेके एक आर कट किया। तो आर कट किया तो देख रहे हैं कि ये कहीं यहाँ पे इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा और इसको देख लेते हैं कहाँ पे इंटरसेक्ट किया उसको। यहाँ पे जो है ये थोड़ा सा छोटा ड्रॉ हो गया था ना, यह आपका ठीक है यहाँ पे होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट जो है ये डी पॉइंट होगा, ठीक है, डी पॉइंट होगा। तो अब क्या करते हैं, AD, AD को ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए ये 4.3, ये 4 हो गया, और एक डायगोनल दिया हुआ था जो कि BD था, BD diagonal दिया हुआ था, BD diagonal दिया हुआ था, ठीक है। तो देखिए अब बात आती है पॉइंट सी को कंस्ट्रक्ट कैसे करेंगे। तो सी, सी को कंस्ट्रक्ट करने के लिए यहाँ पे एक सीबी लाइन दिया है और एक सीडी लाइन दिया है, लेकिन इसकी वैल्यू दिया नहीं है, लेकिन ये भी दिया हुआ लेकिन हिडन में छुपा, छुपा हुआ है। कैसे? parlelogram का एक कंसेप्ट होता है कि इसके अपोजिट साइड्स इक्वल होता है। That means जो है AD जो है इक्वल होगा किसके, BD के, BC के। AD equal होगा BC के कितना के, 4 के सेंटीमीटर के। उसके बाद AB equal होगा, AB equal होगा DC के, DC के कितना के, 4.3 के, four point, four point three centimetre, ठीक है। तो देखिए अब इसको ड्रॉ करते हैं। तो इसका मतलब हो गया कि अब जो है हम पॉइंट सी कंस्ट्रक्ट करने के लिए क्या करेंगे, डी को और बी को एज सेंटर लेके, सी डी की डीसी कितना है, सी डी, डीसी 4.3 हो गया और ये कितना हो गया, 4 हो गया। तो मतलब जो है डी को सेंटर लेके 4.3 सेंटीमीटर का रेडियस लेके एक आर कट करेंगे। उसके बाद बी को सेंटर लेके 4 सेंटीमीटर का रेडियस लेके एक आर कट करेंगे, जहां पे दोनों पॉइंट, दोनों आर के इंटरसेक्ट वो अपना सी होगा। तो चलते हैं, तो देखिए तो यहाँ पे जो है सबसे पहले हम क्या 4.3 लेते हैं, कितना है 4.3 है। तो हम क्या करते हैं, डी को सेंटर ले लिया और डी को सेंटर लेके एक आर्क, इसको थोड़ा सा रफ कर देते हैं, रुक जाइए, इतना है रफ कर दिया, ठीक है। तो डी को सेंटर लेके 4.3 सेंटीमीटर रेडियस लेके एक आर्क कट कर दिया, ठीक है। उसके बाद बी को सेंटर लेके, बी को सेंटर लेके 4 सेंटीमीटर रेडियस लेके एक आर्क कट करेंगे। बी को सेंटर लेके 4 देख लेता हूं, ठीक है, 4 है, ठीक है। तो बी को सेंटर लेके 4 कट के हो गया। तो ये कहां पे इंटरसेक्ट हुआ, यहाँ पे। तो इसका मतलब जो है ये पॉइंट जो है अपना सी पॉइंट होगा। That means इसको ज्वाइन करते हैं, ये ज्वाइन ज्वाइन, ठीक है। तो देखिए अपना parlelogram रेडी है। एक दिया है 4.3 और दूसरा ये 4 और ये दिया है 6.8। जितने डेटा दिया हुआ उतने डेटा को हम यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे। ये डेटा नहीं दिया इससे तो हम जानते हैं parlelogram का अपोजिट साइड इक्वल होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट।